Hello dear students, welcome back to my study material channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करेंगे कार्यपत्रक 36 यानी कि वर्कशीट नंबर 36 की, जो क्लास एट्थ के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत इतिहास से रिलेटेड है और जो 15 दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल किया गया है। और इसका विषय है राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 के दशक से 1947 तक। तो आइए आगे बढ़ते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन की ओर। असहयोग आंदोलन खत्म होने के बाद, देखिए असहयोग आंदोलन 1920 में हुआ था और ये 1922 तक चला था और जैसे ही गांधी जी द्वारा इसको समाप्त किया गया और <clears throat> देखिए असहयोग आंदोलन के खत्म होने के बाद गांधी जी ने, गांधी के जो अनुयायी थे ग्रामीण इलाकों में रचनात्मक कार्य करने शुरू कर दिए थे। चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जैसे अन्य नेताओं की दलीलें थी कि पार्टी को परिषद चुनाव में हिस्सा लेना चाहिए और परिषदों के माध्यम से सरकारी नीतियों को प्रभावित करना चाहिए। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना इस दशक के मध्य की दो महत्वपूर्ण घटनाएँ थी। उसी दौरान क्रांतिकारी राष्ट्रवादी भगत सिंह भी सक्रिय थे। इस दशक के आखिर में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया। जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में उन्नीस सौ उनतीस में पारित किए गए इस प्रस्ताव के आधार पर 26 जनवरी 1930 को पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। पूर्ण स्वराज अपने आप आने वाला नहीं था, इसके लिए लोगों की लड़ाई में उतरना था। 1930 में गांधी जी ने ऐलान किया कि वह नमक कानून तोड़ने के लिए यात्रा निकालेंगे। उस समय नमक के उत्पादन और बिक्री पर सरकार का एकाधिकार होता था, मतलब अंग्रेजों का अधिकार था। महात्मा गांधी और अन्य राष्ट्रवादियों का कहना था कि नमक पर टैक्स वसूलना पाप है, क्योंकि वह हमारे भोजन का एक बुनियादी हिस्सा है। नमक सत्याग्रह ने स्वतंत्रता की व्यापक चाह को लोगों की एक खास शिकायत सभी से जोड़ दिया था और इस तरह अमीरों और गरीबों के बीच मतभेद पैदा नहीं होने दिया। <clears throat> अब आगे बात करते हैं हम लोग दांडी मार्च की। तो गांधी जी और <clears throat> उनके अनुयायी साबरमती से 240 किलोमीटर दूरी दांडी तट पैदल चलकर गए और वहां उन्होंने तट पर बिखरा नमक इकट्ठा करते हुए नमक कानून का सार्वजनिक रूप से उल्लंघन किया। उन्होंने पानी उबालकर भी नमक बनाया। इस आंदोलन में किसानों, आदिवासियों और महिलाओं ने बड़ी संख्या में हिस्सा लिया।
नमक के मुद्दे पर एक व्यावसायिक संघ ने पत्र प्रकाशित किया। सरकार ने शांतिपूर्ण सत्याग्रह आंदोलन को बर्बरतापूर्वक कुचलने का प्रयास किया। हजारों क्रांतिकारियों को जेल में डाल दिया गया। भारतीय जनता के साझा संघर्षों के चलते आखिरकार 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में भारतीय या प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान किया गया। सरकार ने ऐलान किया कि उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय विधायिकाओं के लिए चुनाव करवाए जाएंगे। इस चुनाव के परिणाम आने पर 11 में से 7 प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी। प्रांतीय स्तर पर दो साल के कांग्रेसी शासन के बाद सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में दूसरा विश्व युद्ध छिड़ गया। हिटलर के प्रति आलोचनात्मक रवैये के कारण कांग्रेस के नेता ब्रिटेन के युद्ध प्रयासों में मदद करने के लिए तैयार थे। <clears throat> इसके बदले में वे चाहते थे कि युद्ध के बाद भारत को स्वतंत्र कर दिया जाए। अंग्रेजों ने यह बात नहीं मानी। कांग्रेसी सरकारों ने विरोध में इस्तीफा दिया। देखिए यहाँ पे आपको दिखाया गया है किस तरीके से गांधी के द्वारा नमक कानून तोड़ा गया। अब देखिए आज की वर्कशीट में कुल चार प्रश्न हैं। उन प्रश्नों का उत्तर हम लोग ढूंढने का प्रयास करेंगे। पहला प्रश्न है, कांग्रेस के कुछ नेता चुनाव में भाग लेना क्यों चाहते थे? तो इसका आंसर हम यहाँ से लिखेंगे। इसका आंसर यहाँ से हम लोग लिखेंगे, यहाँ से यहाँ तक। देखिए चितरंजन दास से लेकर, ठीक है, चितरंजन दास यहाँ से लेकर और प्रभावित करना चाहिए, पूरा यहाँ से लेकर हम यहाँ तक पहले क्वेश्चन का आंसर लिख लेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव कांग्रेस ने कब पारित किया और उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर हम यहाँ से लिखेंगे। जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में उन्नीस सौ उनतीस में पारित किए गए इस प्रस्ताव के आधार पर 26 जनवरी 1930 को पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। जो अगला प्रश्न है, गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार से लड़ने के लिए नमक को क्यों चुना? तो इसका आंसर हम यहाँ से लिखेंगे। इसका आंसर हाँ, यहाँ से लिखेंगे इसका आंसर तीसरे का। महात्मा गांधी और अन्य राष्ट्रवादियों का कहना था कि नमक पर टैक्स वसूलना पाप है क्योंकि वह हमारे भोजन का एक बुनियादी हिस्सा है। ठीक है, नमक सत्याग्रह ने स्वतंत्रता की व्यापक चाह को नमक का एक शिकायत जोड़ दिया था और इस तरह अमीरों और गरीबों के बीच जो है मतभेद पैदा नहीं होने दिया। तो इस तरीके से यहाँ से आपको तीसरे प्रश्न का आंसर मिल जाएगा। और जो लास्ट प्रश्न है वो है, दांडी मार्च ने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन को किस प्रकार प्रभावित किया? तो इसका आंसर हम लोग ऐसे लिखेंगे। आंसर हम ऐसे लिखेंगे इसका आंसर, दांडी मार्च लोगों के बुनियादी <clears throat> वस्तु नमक पर लगाए गए कर के विरोध में किया गया, जिसमें बहुत बड़ी संख्या में किसानों, आदिवासियों और महिलाओं ने हिस्सा लिया, जिससे भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन और भी मजबूत हुआ। तो इस तरीके से आज की ये वर्कशीट आपकी कंप्लीट होती है। I hope video आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.